Welcome back to my channel at at Vijay Vishwakarma में। आज आप लोग देखेंगे जीके current affairs January से जुलाई तक रहेगा, जो कि सीरीज चलती रहेगी, कई पार्टों में डिवाइड होगा। चलो डिस्कस करते हैं। किस राज्य की सरकार ने हाल ही में घर घर राशन नामक योजना की शुरुआत की है? इसका राइट आंसर दिल्ली होगा और दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल। और मध्य प्रदेश के बारे में थोड़ा जान लेते हैं, डिटेल में जानेंगे। ये है मध्य प्रदेश, इसकी राजधानी भोपाल और सीएम शिवराज सिंह चौहान, राज्यपाल आनंदीबेन पटेल, कृषि विभाग मंत्री कमल पटेल। और उत्तर प्रदेश के बारे में थोड़ा देखते हैं। उत्तर प्रदेश के बारे में राजधानी लखनऊ, जो कि देखें इस प्रकार ज़िले हैं। उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ और सीएम श्री योगी आदित्यनाथ, राज्यपाल आनंदीबेन पटेल। और कुछ जानेंगे क्वेश्चन उत्तर प्रदेश के बारे में बहुत पूछे जाते हैं, देखें जैसे लोकगीत, लोक नृत्य। चलो लोक नृत्य देख लेते हैं, नौटंकी, रासलीला, झूला, कजरी। और लोकगीत विरहा, चैती, ढोला, कजरी, आहला, इस प्रकार लोकगीत होते हैं। और पूछ लिया जाता है उत्तर प्रदेश का मेला, कुंभ मेला होता है, अर्ध कुंभ मेला, माघ मेला। और कुछ क्वेश्चन ऐसे बनते हैं कि कुल मंडल उत्तर प्रदेश में कितने हैं? अठारह मंडल। और कुल जिले पचहत्तर जिले होते हैं, ये आप लोग मैप में देख रहे हैं, इसी प्रकार दिया हुआ है। और क्वेश्चन बनता है जनसंख्या देश में प्रथम स्थान उत्तर प्रदेश ही है और सर्वाधिक जनसंख्या वाला जिला इलाहाबाद और न्यूनतम जनसंख्या वाला जिला महोबा। और video एक बना देंगे उत्तर प्रदेश के बारे में, ऑल डिटेल पूरा उत्तर प्रदेश के बारे में एक एक क्वेश्चन रहेगा, कम से कम आधे घंटे का। और कई पार्ट में हर स्टेट के बारे में अलग अलग video आप लोगों को मिलेगा। चलो नेक्स्ट देख। हाल ही में केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्री द्वारा छात्रों के मानसिक स्वास्थ्य की देखभाल हेतु कौन सी पहल शुरू की गई है? इसका राइट आंसर क्या होगा? आप लोग भी कमेंट किया करें। मनोदर्पण, ए ऑप्शन। अगला देखते हैं, किस शहर में हाल ही में भारत का पहला ईवी चार्जिंग प्लाजा शुरू हुआ है? इसका राइट आंसर दिल्ली।
और आप लोग शेयर और लाइक ज़रूर करें। इसी लोग इसी के माध्यम से आप लोगों को video डेली अपलोड होता रहेगा। current affairs, अगर अभी तक मेरे और video नहीं देखा है, साइंस, बायोलॉजी कई पार्ट हो गए हैं साइंस के भी, और रीजनिंग, हिस्ट्री, वो चैनल में जा कर के देख लें, और ताकि आप लोगों को एग्ज़ाम में कोई प्रॉब्लम ना हो। चलो अगला देखते हैं, कौन व्यक्ति हाल ही में राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद के नए निजी सचिव नियुक्त किए गए हैं? इसका राइट आंसर डी होगा, पी प्रवीण सिद्धार्थ। अगला देखेंगे, हाल ही में कौन एसबीआई कार्ड के नए एमडी एंड सीईओ बने हैं? इसका राइट आंसर सी होगा, अश्विनी कुमार तिवारी। हाल ही में प्रसिद्ध व्यक्तित्व लालजी टंडन का निधन हुआ है, वह किस राज्य के पूर्व राज्यपाल थे? A option Madhya Pradesh. अगला देखेंगे, अंतर्राष्ट्रीय शतरंज दिवस इंटरनेशनल चेस डे प्रतिवर्ष मनाया जाता है। इसका राइट आंसर 20 जुलाई को, ए ऑप्शन 20 जुलाई को। नेक्स्ट देखेंगे, किस राज्य की सरकार ने हाल ही में अनुसूचित जातियों के लिए नवीन रोजगार छतरी योजना शुरुआत की है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? उत्तर प्रदेश। अगला देखेंगे, हाल ही में प्रसिद्ध व्यक्तित्व सी एस शेषाद्रि का निधन हुआ है, वो कौन थे? गणितज्ञ, ए ऑप्शन राइट आंसर। अगला देखेंगे, किस अरब देश ने हाल ही में अपना पहला मार्स दिवस होप लॉन्च किया गया है? तो इसका राइट आंसर बी होगा, संयुक्त अरब अमीरात। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, कौन महिला हाल ही में आईटी कंपनी एचसीएल टेक की प्रमुख बनी है? तो इसका राइट आंसर रोशनी नाडर। अगला देखेंगे, किस फुटबॉल क्लब ने हाल ही में ला लीगा 2019-20 का खिताब जीता है? इसका राइट आंसर क्या होगा? Real Madrid, C option. Next, हाल ही में जारी वैश्विक विनिर्माण जोखिम सूचकांक 2020 में भारत को कौन सा स्थान मिला है? राइट आंसर बी होगा, तीसरा। अगला देखेंगे, कौन भारतीय मूल की अभिनेत्री Toronto national international film festival 2020 की एम्बेसडर नियुक्त की गई है? प्रियंका चोपड़ा, बी ऑप्शन में।
अगला देखेंगे, नेल, नेल्सन मंडेला अंतर्राष्ट्रीय दिवस, इंटरनेशनल नेल्सन मंडेला डे हर वर्ष मनाया जाता है। तो इसका राइट आंसर सोलह, इसका राइट आंसर 18 जुलाई को होगा। और आप लोग जो जो मंथ चला करे, जैसे जुलाई चल रहा है, उसके ऑल डे याद किया करें और जितना हो सके तो राइटिंग किया करें। एक जुलाई से स्टार्ट करिए, इकतीस जुलाई के तक जौन जो, जो कोई जो भी डे होता है वो आप लोग याद किया करिए, उससे आप लोगों को प्रैक्टिस बनी रहेगी और कभी एग्ज़ाम में भूलोगे नहीं। तो आप लोग ज़रूर प्लीज़ याद करें। चलो नेक्स्ट देखते हैं। हाल ही में किस राज्य की प्रथम महिला चुनाव आयुक्त नीला सत्यनारायण का निधन हुआ है? इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए ऑप्शन महाराष्ट्र। अगला देखेंगे, विश्व सर्प दिवस वर्ल्ड स्नेक डे हर वर्ष मनाया जाता है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? 16 जुलाई को। अगला देखेंगे, हाल ही में कौन मैनचेस्टर यूनिवर्सिटी से डायरेक्ट की मानद उपाधि पाने वाले सबसे कम उम्र के व्यक्ति बने हैं? तो इसका राइट आंसर मार्कस रैशफोर्ड, जो कि बी ऑप्शन। नेक्स्ट देखेंगे, हाल ही में कौन भारतीय मूल के व्यक्ति सूरीनाम के राष्ट्रपति चुने गए हैं? तो इसका राइट आंसर चंद्रिका प्रसाद संतोखी। अगला देखेंगे, किस एयरपोर्ट पर हाल ही में भारत की पहली संपर्क रहित कार पार्किंग बनी है? तो हैदराबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट में बनी है। नेक्स्ट देखते हैं, हाल ही में किसे infra business leader of the year पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो वेद प्रकाश दुदेजा को पुरस्कार सम्मानित किया गया है। अगला देखेंगे, भारत ने हाल ही में किस रोग की स्वदेशी वैक्सीन विकसित की है? जो कि निमोनिया राइट आंसर होगा बी ऑप्शन। नेक्स्ट, एशियाई विकास बैंक ने हाल ही में किसे अपना नया उपाध्यक्ष नियुक्त किया गया है? तो इसका राइट आंसर अशोक लवासा। चलो अगला देख लेते हैं, हाल ही में किसे ग्लोबल ह्यूमैनिटेरियन अवार्ड 2020 से सम्मानित किया गया है? तो इसका राइट आंसर सी होगा सचिन अवस्थी। हाल ही में इफ इट ब्लेड्स नामक पुस्तक का विमोचन हुआ है, जिसके लेखक कौन हैं ये आप लोग बताएं। Stephen King. चलो अगला देखते हैं, विश्व युवा कौशल दिवस world youth skill day skills day हर वर्ष मनाया जाता है। तो 15 जुलाई को मनाया जाता है। तभी कहते हैं जुलाई के जितने डेज हों आप लोग याद कर लीजिएगा, उससे आप लोगों को बहुत आसान रहेगा। ये क्वेश्चन एग्ज़ाम में बहुत पूछा जाता है, एयरफोर्स, नेवी, सभी एग्ज़ाम में, एसएससी सभी एग्ज़ाम में पूछा जाता है ये क्वेश्चन। मतलब इस प्रकार जो भी डेज होते हैं January से दिसंबर तक आप लोग डेज याद कर लें, हर मंथ के याद करें, जो मंथ चल रहा हो वही मंथ याद करें। नेक्स्ट देखते हैं, हाल ही में कौन बीसीसीआई के अंतरिम सीईओ बने हैं? तो इसका राइट आंसर डी हो जाएगा, हेमंग अमीन। कौन भारतीय हाल ही में वान कार्मन पुरस्कार 2020 के लिए चुने गए हैं? तो इसका राइट आंसर के शिवन। चलो अगला देखते हैं, किस राज्य को हाल ही में एलिटेस एक्सीलेंस अवार्ड 2020 से सम्मानित किया गया है? इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा बताएं? छत्तीसगढ़, जो कि बी ऑप्शन। किस राज्य की सरकार ने हाल ही में रोको टोको नामक अभियान की शुरुआत की है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा आप लोग बताएं? बी ऑप्शन, मध्य प्रदेश। और बस आज के लिए इतना ही रखते हैं, इसी के आगे आप लोगों को सीरीज मिलती रहेगी और video को लास्ट तक ज़रूर देखा करें, जो कि आप लोगों को इसी प्रकार प्रैक्टिस होती रहेगी।
तो कभी भूलोगे नहीं। current affairs भी एग्ज़ाम में बहुत आती है, जो भी क्वेश्चन रहेंगे अच्छे रहेंगे, जो एग्ज़ाम में पूछने के योग्य हैं। तो आप लोग video को लास्ट तक ज़रूर देखा करें और अभी तक अगर चैनल नहीं सब्सक्राइब किया है तो कर लें, बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर लें। इसके माध्यम से आप लोगों को डेली video अपलोड किया जाता है तो नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलेगा ताकि आसानी से video देख पाएँ।